और वो बहुजन के कॉन्सेप्ट में आता है। दूसरी सबसे बड़ी चुनौती जो क्या है कि अंबेडकरवाद को हमें थोड़ा और विस्तार से समझने की कोशिश करनी पड़ेगी, क्योंकि अंबेडकरवाद से अंबेडकर से हम लोगों ने भी अछूतों जैसा व्यवहार किया है। हम अपने जैसे जातीय भाई होता है, सहजातीय भाई होता है, उस तक तो अंबेडकरवाद को ले जाते हैं, अंबेडकर के विचार को ले जाते हैं, लेकिन अन्य वर्ग को छोड़ देते हैं, समाज के एक बड़े तबके को। तो अंबेडकरवाद कोई ये नहीं है कि भाई एस सी एस टी के लिए ही है, बल्कि वो प्रत्येक व्यक्ति जो समतामूलक समाज की लड़ाई लड़ रहा है वो अंबेडकरवादी है। जो सामाजिक न्याय के लिए लड़ रहा है वो अंबेडकरवादी है। जो जनवादी अधिकारों के लिए लड़ रहा है वो अंबेडकरवादी है, क्योंकि अंबेडकर सामाजिक न्याय की स्थापना करना चाहते थे। जो जाति के विनाश के लिए लड़ रहा है वो अंबेडकरवादी है, क्योंकि अंबेडकर बोलते भी हैं, जब पच्चीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा में अंबेडकर बोलते हैं कि हम राजनीतिक रूप से तो एक हो चुके हैं, राजनीतिक समानता तो आ चुकी है, क्योंकि सबके सर गिने जाएंगे, सबकी वोट गिनी जाएंगी। जमहूरियत में ये होता है, लोकतंत्र में ये होता है, लेकिन हम सामाजिक और आर्थिक रूप से विरोधाभास के जीवन में जिएंगे। हमें वहां से अंबेडकरवाद को समझने की जरूरत है। तो वो सामाजिक जो विरोधाभास है और आर्थिक विरोधाभास है, उसमें समता लाना, समानता स्थापित करना ही जरूरी है। जब तक हम उन आर्थिक मुद्दों के लिए जो वंचित समुदाय है उसके लिए साथ आके बात नहीं करेंगे, आर्थिक मुद्दों पे एक साथ नहीं होंगे, और हमें लगता है कि जो बहुजन के हितों से जुड़े हुए हैं केवल उसमें भी कुछ कुछ पर्टिकुलर खास जाति का ही हम वर्णन करते हैं, बल्कि उससे अलग जो भी शिक्षा का निजीकरण होता है तो उसका सबसे बड़ी मार बहुजन पर पड़ती है। और शिक्षा का निजीकरण करने की योजना ही है कि बहुजनों को शिक्षा से दूर कर देना। जब ठेका प्रथा शुरू की जाती है तो उसका मतलब यही है कि जो बहुजन एकता मजदूरों के बीच बन सकती है अपने उद्देश्यों को लेके, अपने अधिकारों को लेके, वो ना बने, क्योंकि वो ठेकेदार से डरे, जैसा साथी ने वर्णन भी किया। साथ ही साथ हमें इन सब चीजों को देखना, नारी पचास परसेंट जैसे संघ में शामिल किया, गौतम बुद्ध ने दिया कि भाई नारी को शामिल किया जाना चाहिए और पहली उपासिका भी उनकी रही। तो हमने क्या है कि हमने कहते हैं कि बहुजनों को पढ़ना चाहिए, पढ़ने के साथ साथ गुनना चाहिए और गुनने के साथ साथ उन्हें इम्प्लीमेंट करना चाहिए। हमें अपने परिवार में, अपने संघों में, अपने संगठन में ये लिखित रूप से आ, कानून बनाना चाहिए कि संगठन की तैंतीस परसेंट जो सदस्य होंगी वो महिलाएं होंगी और जो महत्वपूर्ण पद है उन पर महिलाएं होंगी।
अगर हम ये संगठन नहीं कर रहे तो हम असल में अंबेडकरवादी नहीं है, फिर हम ढकोसला कर रहे हैं। क्योंकि अंबेडकर अंबेडकर ऐसे थे कि महिलाओं के मुद्दे पे मंत्री पद को त्याग पत्र दे के बाहर खड़े हो गए। और हम क्या कहते हैं, हमें हमारा पुरुष अहम जो है वो हमेशा सताता रहता है, मैं पुरुष हूं, मैं इसका अधिकारी हूं और मैंने संगठन बनाया है। इस मैं से बाहर निकल के सामूहिकता के भाव में को पैदा करना पड़ेगा, और सामूहिकता के भाव को तो पैदा करेंगे तभी हम कहेंगे बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि और संघम शरणम गच्छामि, तभी ये तीनों चीज सूत्र पूरे होंगे, तभी हमारे संघ का उद्देश्य कंप्लीट होगा। क्योंकि ज्ञान हमने प्राप्त कर लिया, ज्ञान क्या है, उद्देश्य क्या है, मिशन एक है, जाति का विनाश करके समतामूलक समाज को स्थापित करना। बहुजनों को जितने भी पूरे विश्व में है उन्हें इस मुद्दे पर एकत्रित होकर आना पड़ेगा, क्योंकि जाति का विनाश करके समतामूलक समाज, और कैसा समाज, उसमें समानता होगी, बंधुत्व होगा, भाईचारा होगा और नारी के लिए भी बराबरी होगी, तभी हम कर पाएंगे। असल अंबेडकरवाद यही है। बाकी जो सब अंबेडकरवाद है वो अड्डेबाजी से आप सीख सकते हैं, वो अलग तरीके का हो सकता है, मुझे तो यही लगता है। दूसरी बात, बस लास्ट खत्म करूंगा, अंबेडकरवाद के वाड़गम्बे में वॉल्यूम टू है, वो सबको पढ़ लेना चाहिए। उसमें वो बोलते हैं कि संपत्ति का राष्ट्रीयकरण हो जाना चाहिए, खेतों का राष्ट्रीयकरण हो जाना चाहिए। तो राष्ट्रीयकरण, क्योंकि हम भूल चुके हैं, बसपा भी भूल चुकी है, जब कान्या कांशीराम कहते थे जो जमीन सरकारी है वो जमीन हमारी है, उस नारे को भूल चुके हैं। अब हमें वो नारा दोबारा से घड़ना होगा, नए तरीके घड़ने होंगे और उस लड़ाई को लड़ना होगा। तब तक हम इन मुद्दों पर केंद्रित नहीं होंगे, क्योंकि बहुजनों के लिए यही मुख्य समस्याएं हैं और इन पे आके हम फोकस होंगे और तब इन चीज़ों को लड़ेंगे, तभी हम सच्चे मायने में जाति विहीन समतामूलक समाज की स्थापना कर पाएंगे। और इसी उद्देश्य पे सभी बहुजन संगठन को एक होना चाहिए। मेरी यही राय है और यही आपसे गुजारिश। जय भीम, जय।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।